आप सभी को जय मसीह की Hindi Bible Study इस चैनल में आपका स्वागत है। आइए मिलकर एक नए विषय को आज हम सीखेंगे और आज का विषय ये है कि जब हम लोग अलग-अलग परेशानियों से, संकट से होकर जाते हैं, तब उस समय पर हमें क्या करना चाहिए, हमारा स्वभाव किस प्रकार का होना चाहिए, हमें क्या नहीं करना है और क्या करना है, इन बातों पर आज हम लोग मनन करेंगे। जब हम बाइबल में देखते हैं बहुत सारे धर्मी लोग अलग-अलग संकट से होकर गए, तो हमारे मन में ये विचार कभी नहीं होना चाहिए कि जब हम प्रभु में या विश्वास में आगे बढ़ते हैं तब हमारे जीवन में कोई संकट नहीं आएगा। इस प्रकार का सोच गलत है। बाइबल में इस प्रकार लिखा है, भजन संहिता चौंतीसवीं अध्याय उन्नीसवीं आयत में, धर्मी पर बहुत सी विपत्तियां पड़ती तो है। यहाँ पर भजनकार इस प्रकार कहता है, एक धर्मी इंसान के जीवन में बहुत सारी विपत्ति, बहुत सारी समस्या का सामना उसे करना पड़ेगा, लेकिन परमेश्वर उन सारी बातों से उस धर्मी इंसान को छुड़ाएगा। लेकिन आज इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं, सीखने जा रहे हैं कि जब एक धर्मी इंसान संकट में गिरता है तब उस समय पर उसे क्या करना चाहिए। आज बाइबल में से कुछ-कुछ उदाहरणों को हम लेंगे और ये सीखेंगे कि जब वो प्रभु के भक्त संकट में गिरा तब उन्होंने क्या किया, और वही बात को आज हम लोग हमारे जीवन में अपनाएँगे। सबसे पहले हम लोग अय्यूब के जीवन में ध्यान देंगे कि अय्यूब जब संकट और परेशानियों से होकर गया तब अय्यूब ने क्या किया। हम पढ़ेंगे अय्यूब का किताब, उसका दूसरा अध्याय और दसवीं आयत, जॉब चैप्टर टू वर्स टेन, उसका सेकंड लाइन से मैं आपके लिए पढ़ना चाहती हूँ। यहाँ पर इस प्रकार लिखा है, क्या हम जो परमेश्वर के हाथ से सुख लेते हैं दुख ना ले? इन सब बातों में भी अय्यूब ने अपने मुंह से कोई पाप नहीं किया। मेरे प्रियो, हम सब जानते हैं कि अय्यूब के जीवन में बहुत बड़ी-बड़ी संकट आई, एक के पीछे एक। लास्ट में उसके पास कुछ नहीं था। उसकी खुद की पत्नी उसको सलाह देती है कि परमेश्वर को छोड़ दो और मर जाओ, लेकिन उस समय पर भी अय्यूब के बारे में ये लिखा है कि अय्यूब ने अपने मुंह से कभी भी परमेश्वर के खिलाफ पाप नहीं किया। मेरे प्रियो, जब हम लोग भी संकट और परेशानियों से होकर जाते हैं, हो सकता है हम सबके जीवन में अलग-अलग प्रॉब्लम्स हो। हम में से कुछ लोगों के जीवन में फाइनेंशियल प्रॉब्लम होगा, आर्थिक तंगी होगी, कुछ लोगों के जीवन में परिवार में एक तनाव होगा, कुछ लोगों के जीवन में वो लोग अकेले प्रभु में आए होंगे इसलिए सताव हो सकता है, अकेलापन हो सकता है, कुछ लोगों के जीवन में उनके बच्चे समस्या का कारण हो सकता है। सबके जीवन में अलग-अलग समस्या है, लेकिन यहाँ पर अय्यूब के जीवन से हम ये सीख सकते हैं कि कभी भी अपने संकट के बीच में परमेश्वर के खिलाफ अपने मुंह से कोई भी पाप नहीं करना। मतलब हमें कुड़कुड़ाना नहीं है।
हमें परमेश्वर पर शक कर कर प्रभु के खिलाफ बात नहीं करना है। बहुत से वक्त जब लोग परेशानियों में पड़ जाते हैं, वो लोग इस प्रकार पूछते हैं, क्या परमेश्वर ने हमें छोड़ दिया? क्या परमेश्वर ये कुछ देखता नहीं है? या कुछ लोग इस प्रकार भी कहते हैं कि प्रभु के पीछे चलने का कोई फायदा नहीं हुआ। देखिए, आज हमारे जीवन में कितना संकट है। मेरे प्रिय भाई बहनों, हमें एक बात समझना है, हम प्रभु के पीछे कोई फायदा के लिए नहीं चलते हैं। हमें अनंत जीवन मिला है और अनंत जीवन को प्राप्त करने के लिए, उस स्वर्ग राज्य में प्रवेश करने के लिए परमेश्वर सच्चा है, इस बात को जानने के बाद हम लोग प्रभु के पीछे हमारी मर्जी से हम चल रहे हैं। तब जब भी हम लोग परेशानियों का सामना करते हैं, याद रखना, कभी भी प्रभु के खिलाफ अपने मुंह से पाप नहीं करना। हो सकता है पिछले दिनों में आपने पाप किया होगा, अगर आपको याद आ रहा है तो परमेश्वर से कहे, प्रभु मुझे माफ कर देना, मैंने गलत किया, लेकिन आइंदा मैं आपके खिलाफ पाप नहीं करूंगी। मैं अपने मुंह के शब्दों को नियंत्रण में रखूंगी। प्रभु से नहीं पूछूंगी कि क्यों प्रभु ऐसे समस्या में मुझे क्यों फंसाया, क्यों मुझसे प्यार नहीं करता, क्यों मुझे छोड़ दिया, इस प्रकार का सवाल नहीं करूंगी। आगे हम लोग देखेंगे प्रभु का एक अगला भक्त जब समस्या में गिरा तब उन्होंने क्या किया। अगला जो उदाहरण हम बाइबल से लेंगे वो एक बहन के बारे में है और उनके बारे में हम लोग पहले शमूएल की किताब पहला अध्याय और दसवीं आयत में पढ़ सकते हैं। उनका नाम है हन्ना। हम हन्ना के जीवन के बारे में जानते हैं। हन्ना का समस्या ये था कि उनके जीवन में कोई भी संतान नहीं था, जिस कारण वो बहुत दुखी थी। और उनके बारे में हम पढ़ सकते हैं कि हन्ना के पास ऐसा एक पति था एल्काना, जो हन्ना से बहुत प्यार करता था। देखिए मेरे प्रियो, जब एक बहन के जीवन में ऐसा समस्या, तो वो समस्या किसके पास लेकर जाएगी? उनका हस्बैंड समझदार है, उनसे बहुत प्यार करता है, तो सबसे पहले समस्या लेकर अपने हस्बैंड के पास जाना चाहिए, उनके सामने रोना चाहिए। लेकिन हन्ना वैसे नहीं करती हैं। पहला शमूएल पहला अध्याय दसवीं आयत में हम इस प्रकार पढ़ते हैं, वो मन में व्याकुल होकर यहोवा से प्रार्थना करने और बिलख बिलख कर रोने लगी। हन्ना अपना समस्या का सामना कैसे करती हैं? उस समस्या को लेकर प्रभु के सामने बैठकर रोककर प्रार्थना करती हैं। देखिए मेरे प्रियो, हन्ना हमको सिखाती है कि समस्या के बीच में हमें क्या करना चाहिए। एक और बहन के बारे में मैं बताना चाहती हूँ जो सेम प्रकार के प्रॉब्लम में फंसी हुई थी। उनका नाम है राहेल। राहेल के जीवन में भी ऐसा एक समय था जब उनके जीवन में कोई भी संतान नहीं था। उस समय पर उस समस्या का सामना ये बहन ने क्या किया? ये बहन अपने हस्बैंड के पास जाती हैं, याकूब के पास जाती हैं और याकूब से कहती है मुझे बच्चे दे दो।
याकूब से लड़ने लगती है और याकूब कहता है, क्या मैं परमेश्वर के स्थान में हूँ? तो ऐसी बातें क्यों कर रही हैं? देखिए मेरे प्रियो, दो बहनें सेम समस्या, एक जैसा समस्या, लेकिन दोनों का प्रतिक्रिया अलग-अलग है। आज हमारे जीवन में भी बहुत सारे समस्या है, लेकिन हम उसका सामना कैसे करते हैं? क्या हम उस समस्या को लेकर दूसरों के सामने उनके ऊपर उंगली उठाकर उनको दोष लगाते हैं कि तुम्हारे कारण ये समस्या मेरे जीवन में हुआ, तुम अगर ऐसा नहीं करते तो मेरे जीवन में ऐसा समस्या नहीं होता? क्या इस प्रकार की बातें आप करते हो, या फिर हन्ना के समान आप अपने समस्या को लेकर प्रभु के सामने बैठते हैं और रोते हैं और प्रभु से कहते हैं कि परमेश्वर, आप सर्वशक्तिमान परमेश्वर है, आप मेरे समस्या के लिए आप नया रास्ता को खोल सकते हैं। मेरे प्रिय भाई बहनों, मैं आज आपको एनकरेज करना चाहती हूँ, अगर आप कोई भी विषय प्रार्थना में रखेंगे तो परमेश्वर विश्वास योग्य परमेश्वर है। जब वो आपके आंसुओं को देखेगा, आपके सच्चे मन से निकला हुआ दुआ को सुनेगा, परमेश्वर जरूर वहां पर कार्य करेगा। तो कोई भी समस्या क्यों ना हो, उस समस्या को लेकर प्रभु के पास आइए, परमेश्वर के सामने प्रार्थना कीजिए, परमेश्वर आपके लिए रास्ता खोलेगा। तीसरी बात बाइबल में से हम ये देखेंगे, जब प्रभु के भक्त लोग समस्या में गिरे तब वो लोगों ने क्या किया। एक और आयत को हम पढ़ेंगे, प्रेरितों का किताब 16वीं अध्याय और 25वीं आयत आपके लिए पढ़ना चाहती हूँ। यहाँ पर इस प्रकार लिखा है, आधी रात के लगभग पौलुस और सीलास प्रार्थना करते हुए परमेश्वर के भजन गा रहे थे और कैदी उनकी सुन रहे थे। यहाँ पर पौलुस और सीलास एक संकट में फंस चुके हैं। क्या है उनका संकट? पौलुस और सीलास वचन का प्रचार करने वाले थे। वो लोग वचन का प्रचार कर रहे थे, सुसमाचार को सुना रहे थे। उस समय पर एक लड़की के अंदर से दुष्टात्मा को निकाला। ये सारी बातें जब हो रहे थे, उस नगर के कुछ लोग पौलुस और सीलास के खिलाफ भड़क गए और उनको पकड़कर बहुत मारा गया और इन दी एंड मारने के बाद उनको पकड़कर जेल में डाल दिया गया। वहां पर हम पढ़ सकते हैं कि वहां उनके उसके ऊपर वाली आयत में इस प्रकार पढ़ सकते हैं, उसने ऐसी आज्ञा पाकर उन्हें भीतर की कोठरी में रखा और उनके पांव खाट में ठोक दिया, मतलब उनके दोनों पैर को जो है बांध कर रखा गया। देखिए मेरे प्रियो, पौलुस और सीलास ने बहुत मार खाया, उनका शरीर दर्द में है, पीड़ा में है, वो लोग बहुत दर्द अनुभव कर रहे हो। सकता है वो बैठ नहीं पा रहे होंगे या वो लोग सो नहीं पा रहे होंगे, और उसके साथ साथ उनके दोनों पैरों को जो है बांध कर रखा हुआ है और वो लोग जेल में पड़े हुए हैं। उस समय पर वो लोग क्या कर रहे हैं? हम लोगों ने उस आयत में पढ़ा, वो लोग प्रार्थना किया और प्रभु का भजन को वो लोग गा रहे थे। और वहां पर लिखा है जो आसपास के दूसरे कैदी लोग थे वो लोग इनकी भजन को सुन रहे थे।
मेरे प्रिय भाई बहनों, हमारे संकट में हम लोग क्या करते हैं? पौलुस और सीलास अपने संकट में परमेश्वर के खिलाफ वो लोग सोच सकते हैं कि क्यों ऐसा प्रॉब्लम में हम फंस गए, प्रभु हम आपकी सेवा कर रहे थे, आपके पीछे चल रहे थे, तो आपने हमारी रक्षा क्यों नहीं किया? इस प्रकार का विचार उनके मन में आ सकता है। लेकिन मेरे प्रियो, यहाँ पर पौलुस और सीलास अपना ध्यान को उस समस्या से हटा रहे हैं, अपने शरीर के दर्द से हटा रहे हैं, अपना पैर से हटा रहे हैं, उस जेल में से हटा रहे हैं। मतलब समस्या से अपना ध्यान को हटाकर प्रभु की आराधना करने में अपना पूरा ध्यान लगाया। तो हमारे लिए भी ये एक अच्छा शिक्षा है कि जब हम संकट में हैं, जब हम अलग-अलग प्रकार की समस्याओं का सामना करते हैं, उस समय पर हमें परमेश्वर की आराधना करना चाहिए। मेरे प्रियो, आराधना में छुटकारा चंगाई है। आराधना में हम परमेश्वर के सामर्थ्य को हमारे जीवन में हम अनुभव कर सकते हैं। हो सकता है वो समस्या निकल नहीं जाएगा, लेकिन उस समस्या के बीच में भी खड़े रहने के लिए जो सामर्थ्य हमें चाहिए वो आराधना के द्वारा परमेश्वर हमें देंगे। बहुत से वक्त हम लोग दुखी हो जाते हैं और उस कारण हम लोग दुख के कारण प्रार्थना भी नहीं कर पाते हैं और आराधना भी नहीं कर पाते हैं। मेरे प्रिय भाई बहनों, वचन में तो लिखा है कि धर्मी जन के जीवन में बहुत सारी विपत्तियां आएगी। तो जब आपके जीवन में संकट और मुसीबत है तो उस समय पर उस बातों को देखकर आप दुखी नहीं होना, क्योंकि परमेश्वर ने पहले ही कहा था। लेकिन उस समस्या के बीच में भी खड़े होकर परमेश्वर से कहना, प्रभु कोई भी इस परिस्थिति में मैं क्यों ना हो, मैं उस परिस्थिति में भी रहकर आपकी महिमा करूंगी, आपका स्तुति करूंगा, करूंगी कर कर आप परमेश्वर से कहिए। मेरे प्रियो, आज भी आप जिस परिस्थिति में हैं उस परिस्थिति को देखकर दुखी नहीं होना, लेकिन आज वचन को सुनते सुनते परमेश्वर की आराधना करना आप स्टार्ट कीजिए, परमेश्वर की महिमा करना आप स्टार्ट कीजिए और देख लीजिए कैसे सामर्थ्य से आप भरोगे। इतना ही नहीं, पौलुस और सीलास के जीवन में हम देख सकते हैं वो लोग आराधना करते करते कैसे परमेश्वर ने एक बहुत बड़ी छुटकारा उनके जीवन में दिया। वहां पर एक भूकंप आया, उनके जंजीरें टूट गए, वो लोग आजाद हो गए, परमेश्वर की महिमा उस जगह पे हुई। मेरे प्रियो, बहुत सारे बंधन जो शैतान ने हमको बांध कर रखा है, बहुत सारी समस्या जो हमको घेर कर रखा है, हमारी स्तुति और आराधना करने से वो टूट जाएगी। हम जानते हैं यहोशू जब यरीहो के शहर के चारों ओर वो लोग चल रहे थे, तब कब वो शहर का शहरपनाह टूट कर गिर गया, जब वो लोग जय जयकार करने लगे, जब वो लोग आराधना करने लगे। मेरे प्रियो, आराधना में और परमेश्वर की स्तुति महिमा करने में हमें कभी भी पीछे नहीं हटना है। हर समय परमेश्वर से कहना है, जैसे दाऊद कहता है, मैं हर समय यहोवा को धन्य कहाँ करूंगा, उसकी स्तुति निरंतर मेरे मुंह से होती रहेगी। क्यों ना हम दाऊद के साथ मिलकर ये प्रभु से कहे, प्रभु कोई भी परिस्थिति क्यों ना हो, निरंतर हम आपकी स्तुति करने वाले बन जाए। इस प्रकार का एक निर्णय लीजिए। हम आगे देखेंगे चौथी बात, जब परमेश्वर का एक भक्त जन समस्या का सामना कर रहा था तब उन्होंने क्या किया? पहला शमूएल सत्रहवीं अध्याय और पैंतालीसवीं आयत, first Samuel chapter 17 verse 45। यहाँ पर हम पढ़ते हैं, दाऊद ने पलिश्ती से कहा, तू तो तलवार और भाला और सांग लिए हुए मेरे पास आता है, परंतु मैं सेनाओं के यहोवा के नाम से तेरे पास आता हूं, जो इजरायली सेना का परमेश्वर है, और उसी को तूने ललकारा है। ठीक है प्रियो, यहाँ पर दाऊद गोलियात का सामना कर रहा है। दाऊद एक छोटा लड़का है, उसके पास कोई हथियार नहीं, कोई ट्रेनिंग नहीं, उसे युद्ध कैसे करना है पता नहीं है। और दूसरे बाजू में गोलियात है जो बहुत हट्टा कट्टा है, नॉर्मल इंसान से भी ज़्यादा हाइट रखने वाला है, उसके पास सारे प्रकार के हथियार है, तलवार है, भाला है, सांग है, और वो युद्ध करना जानता है, उसके पास ट्रेनिंग है, सब कुछ है उसके पास। जब ऐसे दो लोग सामना कर रहे हैं, साधारण से बुद्धि से हम ये कहेंगे कि दाऊद को यहाँ से भाग जाना चाहिए, क्योंकि दाऊद को एक क्षण में गोलियात खत्म कर देगा। दाऊद के पास शक्ति नहीं है, दाऊद के पास एक्सपीरियंस नहीं है, तजुर्बा नहीं है, ये सारी बातें हम जानते हैं। लेकिन दाऊद क्या करता है? दाऊद यहाँ पर बोलता है, बात करता है। अपना समस्या को सामने देखकर, अपना दुश्मन को सामने देखकर दाऊद कुछ बातों को कहता है। दाऊद गोलियात से बोलता है, तेरे पास सब कुछ है, सारे हथियार है, और तू वो सारे हथियार लेकर आया है, लेकिन मेरे पास परमेश्वर यहोवा का नाम है। जैसे ही वो कहता है, उसके अंदर का वो विश्वास को हम समझ पाते हैं कि दाऊद कितना सामर्थी है, दाऊद प्रभु के सामने कितना बलवान है। मेरे प्रियो, हो सकता है आज आपके स-, समस्या के सामने आप बहुत छोटे लग रहे हैं, आपका समस्या बहुत बड़ा है, और उस समस्या को देखकर आप सोच रहे हैं कि मैं इसके ऊपर जय नहीं पा सकता क्योंकि मैं इतनी छोटी हूँ, मैं इतना कमज़ोर हूँ, मैं इतना प्र-, मेरे अंदर कोई एक्सपीरियंस नहीं, कोई टैलेंट्स नहीं, इस प्रकार आप सोच रहे होंगे। लेकिन जो आपको समझना है वो ये है कि आपके पास परमेश्वर यहोवा का नाम है, वो नाम जो सारे नामों के ऊपर है, वो नाम जो सर्वशक्तिमान का नाम है, वो नाम से अद्भुत कार्य होगा। देखिए मेरे प्रियो, हम लोग नए नियम में पढ़ सकते हैं, जब पतरस और यूहन्ना उस लंगड़े भिखारी के सामने आते हैं, वो लोग कहते हैं हमारे पास सोना चांदी तो नहीं है, लेकिन यीशु के नाम से उठ जाकर कर जब कहते हैं, उस नाम में सामर्थ है, वो लंगड़ा भिखारी चंगा हो जाता है, वो उठ जाता है, कूदने नाचने चलने लग जाता है। एक अद्भुत काम परमेश्वर के नाम से होता है। मेरे प्रियो, परमेश्वर का नाम सामर्थी है। परमेश्वर के नाम को आप इस्तेमाल कीजिए। यीशु के नाम से दुष्ट आत्माएँ भाग जाते हैं। यीशु के नाम से जब आप प्रार्थना करते हैं, वहां पर बड़ी-बड़ी चमत्कार होने लगेगा। आप अद्भुत कार्यों को देखोगे। क्या आप उस नाम का महत्व जानते हैं?
या फिर जानने के बाद आप अपने जीवन में इस्तेमाल करते हैं? देखिए मेरे प्रियो, कोई भी आप समस्या का सामना करते हो, फॉर एग्जाम्पल अगर आपके बच्चों के विषय में आप दुखी है, उनका जीवन को देखकर, उनका भविष्य को देखकर आपको लग रहा है कि कोई भी रास्ता हमको दिख नहीं रहा है, यीशु का नाम का इस्तेमाल कीजिए। प्रार्थना करें, प्रभु यीशु आपके नाम से मैं प्रार्थना करती हूँ, ये बच्चे आपके दिए हुए आशीष है, यीशु के नाम से ये बच्चे आशीषित होने पाए, इनके भविष्य के लिए मेरे इस शारीरिक आंखों से जब मैं देखती हूँ उनके लिए सारे दरवाजे बंद है, लेकिन यीशु के नाम से मैं प्रार्थना करती हूँ इनका जीवन आशीषित हो, इन लोग गलत संगति से निकल जाए, इन लोग ड्रग से निकल जाए। इस प्रकार आप विश्वास के साथ प्रार्थना कर लीजिए, यीशु का नाम लेकर आप प्रार्थना कीजिए, वहां पर अद्भुत चमत्कार होगा। आपके समस्या को देखकर डर कर भागना नहीं है, लेकिन आपका समस्या को देखकर जैसे दाऊद ने गोलियत से बात किया, आप बात कीजिए। वचन में लिखा है जब हमारे पास विश्वास है तब हम उस पहाड़ को देखकर बोल सकते हैं, यहां से उखड़ जा और समुंदर में जाकर गिर जा, तब वैसे ही होगा। इसका मतलब ये नहीं है कि हम पहाड़ के सामने जाकर बात करें, उसका मतलब ये है कि हमारा समस्या जो पहाड़ रूपी समान बड़ा है, उस समस्या को देखकर आप बोलिए, आप बात कीजिए यीशु के नाम से ये उद्धार पाएगा, प्रभु तो रास्ता खोलना। आप अपना समस्या, अपने बीमारी को देखकर कहिए यीशु के नाम से प्रभु आपने दिया हुआ चंगाई के लिए धन्यवाद। आप बात कीजिए अपने समस्या से और परमेश्वर वहां पर अद्भुत कार्य करेगा। देखिए मेरे प्रियो, यीशु मसीह के शब्दों में सामर्थ था। यीशु मसीह ने उस आंधी और तूफान को देखा और कहा शांत हो जा, और वो शांत हो गया। चुप हो जा, जहां पर कहा वो वहां पर दुष्टात्मा चुप हो गई। मेरे प्रियो, यीशु मसीह का वही सामर्थ, वही आत्मा आज हमारे अंदर है। पवित्र आत्मा एक बहुत बड़ा सामर्थ हमारे जीवन में दिया है, लेकिन उस सामर्थ को हम पहचान नहीं पा रहे हैं। होने पाए उस सामर्थ को हम पहचाने और हमारी आत्मिक जीवन में हम आगे बढ़ने वाले बन जाए। पांचवा एक और बात हम देखेंगे, जब यीशु मसीह ने समस्या का सामना किया तब उन्होंने क्या कहा। लूका का सुसमाचार 22वां अध्याय और उसका 42वीं आयत, लूक 22 वर्स 42 आपके लिए पढ़ना चाहती हूँ। हे पिता, यदि तू चाहे तो इस कटोरे को मेरे पास से हटा ले, तो भी मेरी नहीं परंतु तेरी ही इच्छा पूरी हो। यीशु मसीह के मृत्यु से पहले यीशु मसीह ये प्रार्थना करता है। यीशु मसीह पिता से कहता है, प्रभु हो सकता है तो ये कटोरे को मेरे जीवन से निकाल देना, लेकिन प्रभु मेरी इच्छा नहीं, आपकी इच्छा मेरे जीवन में पूरी हो जाए। जब हम समस्या से होकर जाते हैं, बहुत से वक्त हम लोग कहते हैं प्रभु से, प्रभु इस समस्या को निकाल देना मेरे जीवन से, लेकिन मेरे प्रियो बहुत से वक्त परमेश्वर की इच्छा है कि उस समस्या से हम होकर जाएं, उस परीक्षा से हम लोग होकर निकले।
यहाँ पर याकूब के किताब में हम पढ़ सकते हैं, हे मेरे भाइयों, जब तुम नाना प्रकार की परीक्षाओं में पढ़ते हो तब उसे पूरी आनंद की बात समझो, जिसे तुम्हारी विश्वास परखा जाता है और उसके द्वारा धीरज उत्पन्न होता है। और लास्ट में हम देखते हैं उसके द्वारा तुम सिद्ध हो जाते हो। देखिए मेरे प्रियो, जब हम समस्या से होकर जाते हैं, प्रभु से कहना, प्रभु आपकी इच्छा हमारी जीवन में पूरी हो जाए। अब्राहम के सामने एक परीक्षा आई, वो ये था कि तुम अपना इकलौता बेटा को लेना और मेरे लिए बलिदान कर देना। अब्राहम बोल सकता है, प्रार्थना कर सकता है, प्रभु इस समस्या को मेरे जीवन से निकाल दीजिए, मैं कुछ भी कर लूंगा, लेकिन ये प्रॉब्लम को हटा दीजिए। अब्राहम वैसे प्रार्थना नहीं करता है, प्रभु की इच्छा पूरा करने के लिए वो निकल पड़ता है। मेरे प्रियो, बहुत से वक्त हमारे जीवन में जो समस्या है, परमेश्वर इसलिए हमको उसमें से होकर निकालता है ताकि हमें और शुद्ध करे और दीन करे। परमेश्वर की इच्छा हमारे जीवन में पूरा हो, परमेश्वर की योजना हमारे जीवन में पूरा हो। देखिए, अगर यूसुफ के भाइयों ने उसको छोड़ा नहीं होता, उसको बेचा नहीं होता, अगर पोतीफर की पत्नी के कारण वो जेल नहीं जाना पड़ता, अगर ये समस्या अगर यूसुफ के जीवन में नहीं होता तो शायद से उस देश का प्रधानमंत्री वो नहीं बनता। लेकिन परमेश्वर ने यूसुफ के जीवन के लिए एक पोजीशन को रखा था और उसको पाने के लिए ये सारे प्रॉब्लम से उसे होकर आना था। मेरे प्रिय भाई बहनों, जब हम समस्या में पड़ते हैं, इस बात को समझ लीजिए कि परमेश्वर ने कुछ श्रेष्ठ हमारे लिए रखा है और वहां तक पहुंचने के लिए इस समस्या से हमें होकर जाना ही पड़ेगा। मेरे प्रियो, जितने लोग समस्या से होकर निकले वो लोग पीछे मुड़कर दाऊद के समान यही कहेंगे कि जो दुख मेरे जीवन में हुआ था वो मेरी भलाई के लिए था, ताकि मैं प्रभु की विधियों को सीख पाऊं, ताकि मैं परमेश्वर को और अच्छे से जान पाऊं, ताकि मैं परमेश्वर के और निकट जा पाऊं। तो मेरे प्रियो, जब भी आप समस्या में से होकर निकलते हैं, ये प्रार्थना कि प्रभु इस समस्या से निकाल, उससे बढ़कर आपकी प्रार्थना होना चाहिए, प्रभु आपकी इच्छा मेरे जीवन में पूरी हो जाए। जब आप ऐसे प्रार्थना करेंगे, परमेश्वर आपके जीवन में अद्भुत कार्य करेगा। लास्ट में एक बात बोलकर मैं समाप्त करना चाहती हूँ। देखिए, शद्रक, मेशक और अबेदनगो, इन तीनों के जीवन में भी एक समस्या था और वो समस्या ये था कि वो लोगों को वो बनाया हुआ मूर्ति के सामने दंडवत करना था, नहीं तो राजा उनको उस आग के भट्टे में डालेगा करके धमकी दिया था। लेकिन शद्रक, मेशक और अबेदनगो एक बड़ी बात को बोलते हैं। वो लोग कहते हैं हमारा परमेश्वर हमें छुड़ाएगा और नहीं भी छुड़ाएगा तो भी हम परमेश्वर को नहीं छोड़ेंगे। मेरे प्रियो, जो समस्या से आप होकर जा रहे हैं, परमेश्वर आपको छुड़ाएगा, लेकिन ये विश्वास आपके अंदर होना चाहिए, अगर नहीं भी छुड़ाएगा, इसके कारण मुझे संसार छोड़कर जाना भी पड़े तो भी मैं समझौता नहीं करूंगी, जो भी विश्वास को नहीं छोड़ूंगा तो भी परमेश्वर के वचन को नहीं त्यागूंगा। इस प्रकार का एक निर्णय में आप आइए, परमेश्वर आपके जीवन में अद्भुत कार्यों को करेगा। देखिए मेरे प्रियो, समस्या हमें तोड़ने के लिए, हमें नाश करने के लिए नहीं है, लेकिन हर एक समस्या परमेश्वर का एक इच्छा है और हमें शुद्ध बनाए और परमेश्वर के जैसे हम बन जाए और हम आगे एक एक आत्मिक लेवल को पार करते हुए ऊपर जाए।
इसके लिए परमेश्वर हमारे जीवन में हम अलाउ करता है कि हम समस्या से होकर जाए। तो आज समस्या को देखकर कुड़कुड़ाना नहीं, लेकिन हमने जो जो बातें सीखा वो सारी बातों को हमारे जीवन में हम अपनाएँगे। परमेश्वर इन वचनों के साथ आप सबको बहुत आशीष दे।